बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ब्यूटीफुल पीपल, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। Welcome back to my youtubechannel। aj hum bnany ja rhay hn ek munfarid aur delicious sa besan ka halwa। उम्मीद करती हूँ आप सबको बहुत पसंद आएगा। चलें हम स्टार्ट करते हैं रेसिपी और देखते हैं कि कैसे halwa बनेगा। सबसे पहले ये हैं कुछ इंग्रेडिएंट्स, ये मैं आपको साथ साथ बताती जाऊँगी। सबसे पहले हमने ली है एक कढ़ाई, उसके अंदर मैंने ऐड किया है हाफ़ कप ऑयल। ऑयल जब गर्म हो जाएगा तो फिर हमने इसके अंदर ऐड करना है एक कप बेसन। बेसन को हमने धीमी सी आंच करके तो फिर इसमें ऐड करना है। याद रहे कि जितनी देर हमने halwa बनाना है हमने आंच धीमी रखनी है और इस बेसन को हमने तब तक भूनना है जब तक इसके कच्चे बेसन की जो स्मेल है वो दूर नहीं हो जाती। जब तक इसका कलर चेंज नहीं होता तब तक इसको हम भूनते जाएंगे। चलें जी, अब हम लेंगे एक पैन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके अंदर तीन अंडे लूँगी मैं। इनको अब हम ऐड करेंगे, इस इनको हम अच्छे तरीके से बीट कर लेंगे। चलें जी, अंडे मेरे बीट हो गए हैं। अब एक बाउल लेंगे, उसके अंदर मैं लूँगी एक गिलास दूध और उस दूध के अंदर मैं ऐड करूँगी हाफ़ कप चीनी। चीनी जो है याद रहे कि ये हमने अच्छे तरीके से क्रश करके डालनी है। ये मैंने इसको जूसर ब्लेंडर के अंदर अच्छे से क्रश कर लिया था चीनी को। उसके बाद मैंने दूध के अंदर ऐड किया, ये मिक्स करना आसान होगा। अब इसके अंदर जो बीट किए हुए मेरे अंडे हैं उनको मैं ऐड कर दूँगी और उनको ऐड करने के बाद इसको हम चलेंगे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। अब जब तक हम इसको मिक्स करते हैं, चलें जी, आपने अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि नई आने वाली रेसिपीज़ जो हैं वो आपको मिलती जाएं। चलें, ये अच्छे तरीके से मिक्स हो गया है। अब मैं दोबारा से फ्लेम ऑन करूँगी और इसके अंदर इसको अच्छे से एक दफ़ा हिला लेते हैं। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे छोटी इलायची, तकरीबन तीन से चार छोटी इलायची। इसको ऐड करके इसको मैं अच्छे तरीके से हिला लूँगी। हमने besan ka halwa जो है इसको हमने धीमी आंच पे पकाना है। अब इसके अंदर ये बीट किया हुआ जो हमारा मैरिनेट किया हुआ मटेरियल है उसको ऐड कर देंगे। एक गिलास दूध, हाफ़ कप चीनी और साथ में तीन अंडे। इसको ऐड करके मुसलसल हिलाते जाना है धीमी आंच पे। आंच हमने बिल्कुल भी तेज़ नहीं करनी, इसको हमने धीमी आंच पे मुसलसल हिलाते जाना है। एक मखसूस सी खुशबू जब तक आना ना शुरू हो जाए इसके अंदर इसको हमने तब तक हिलाते जाएंगे। और फ्लेम जो है वो मैंने तेज़ नहीं किया, इसको मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है।
चलें जी, इसको अच्छे से हिलाते जाएंगे और चैनल को सब्सक्राइब ना करना भूलिएगा ताकि आपको मेरी मुनफरिद सी डिशेस मिलती जाएं। आप ये देखें अच्छे तरीके से दूध जो है वो खुश्क हो चुका है, बेसन ने दूध को चूस लिया अच्छे से और ये इसने ये शक्ल इख्तियार कर ली है। इसको मुसलसल हिलाती गई हूँ और इसका अब इसके अंदर हम ऐड कर देंगे कटे हुए बादाम। इनको आप क्रश करके भी डाल सकते हैं, काट के भी डाल सकते हैं। इसके अंदर याद रहे मैंने कोई भी एसेंस वगैरह ऐड नहीं किया क्योंकि जो ताज़ा हमने दूध ऐड किया है और अंडे, उसकी ही महक बहुत अच्छी है। मेरा halwa बिल्कुल तैयार हो चुका है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। Thank you, अल्लाह हाफिज़।